What's happening guys, this is Electra. तो लास्ट एपिसोड में हमने यहाँ पर अपना एक छोटा सा बेस बनाया था, जो कि वैसे तो इतना अच्छा नहीं था, बट क्योंकि हमें यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ रात काटनी थी तो उस वजह से हमने इसको छोटा ही बनाया था। और साथ में हमने यहाँ पर एक pal को भी कैप्चर करा था, जो कि गाइस सच में बहुत ज्यादा काम का है। जिसके बाद हम निकले थे इस वर्ल्ड को एक्सप्लोर करने के लिए, और गाइस तभी हमने देखा था कि कुछ लोगों ने यहाँ पे एक pal को कैप्चर करके रखा हुआ है, और उनसे फाइट करने के बाद हमने फाइनली इस वाले pal को वहां से छुड़ा लिया था। बट गाइस दो तीन लोगों को मारने के चक्कर में मैं वहां पर दो बार मर गया था। तो आज आज हम जाने वाले हैं अपने लिए एक pal की आर्मी बनाने के लिए, जो हमारी फाइट करने में हेल्प करेगी, और साथ में हम उससे कुछ बड़े बड़े पैल्स को भी पकड़ सकते हैं, जैसे कि मेमोरिस्ट या फिर नाइट विंग, क्योंकि ये कुछ ऐसे पैल्स हैं जिनको मैं अकेले बिल्कुल भी नहीं पकड़ सकता। तो जल्दी से स्टार्ट करते हैं, let's go let's go guys. तो हम लोग वापस से आ चुके हैं palworld के अंदर, और लास्ट एपिसोड में हम गए थे सामने उस वाले टावर के पास जहां पे अपनी थोड़ी सी फाइट भी हो गई थी। और अभी फिलहाल मैं वापस से अपने बेस की तरफ आ चुका हूं, क्योंकि गाइस आज हम जाने वाले हैं टोटल टेन न्यू पैल्स को कैप्चर करने के लिए, और वो काम करना थोड़ा सा मुश्किल हो सकता है, तो मुझे अपने आप को सबसे पहले यहाँ पे प्रिपेयर करना पड़ेगा, और उससे भी पहले हमें यहाँ पे अपने वेपन्स को रिपेयर करना है, जिसके लिए मैंने यहाँ पे एक रिपेयरिंग बेंच ऑलरेडी बना के रेडी कर दिया है। तो सबसे पहले मैं अपनी एक्स को यहाँ पे रेडी कर लेता हूँ, I mean repair कर लेता हूँ, और साथ में मैंने यहाँ पे अपनी पिकैक्स को भी रेडी कर लिया है। और अभी मुझे देखना है कि मुझे यहाँ पे चाहिए क्या क्या। तो गाइस सबसे पहले हमें ये चीज ध्यान रखनी चाहिए कि आज हम जाके बहुत सारे pal से फाइट करने वाले हैं, तो उसके लिए मुझे यहाँ पे सबसे पहले अपने लिए एक शील्ड बना लेनी चाहिए, और इसको मैं जल्दी से क्राफ्ट कर देता हूँ। और ये क्राफ्ट होने में भाई बहुत ज्यादा टाइम लगा रहा है। सबसे पहले अपने pal को यहाँ पे वापस से बुलाते हैं एंड let's go, अभी ये मेरी हेल्प करेगा। और हाँ गाइस, लास्ट टाइम जब मैं अपने बेस पर वापस आया था तो मैंने देखा था कि भाई कैटिवा की जो हालत है वो कुछ ज्यादा ही बुरी हो रखी थी, और वो अपने बेड के ऊपर बहुत बुरी हालत में पड़ा हुआ था, और इसीलिए शायद से इसका फेस भी थोड़ा सा ऐसा हो रखा है कि ये थका हुआ हो। वैसे मैंने इसको खाना खिला तो दिया था, बट अभी भी ये पता नहीं क्यों मुझे लग रहा है कि इसकी कंडीशन ठीक नहीं है। बट यार ये अभी भी अपना काम रोक नहीं रहा है, तो इसको अपने पास वापस से बुला लेते हैं। और अभी मैंने यहाँ पे शील्ड बना ली है, तो इसको मैंने एक्वायर कर लिया है। और हाँ गाइस, साथ में मैंने यहाँ पे ऑफ स्ट्रीम बहुत सारे pal स्पेयर बना लिए थे, जो कि मैंने अपने चेस्ट के अंदर रखे हुए हैं। और अभी हमारे पास टोटल फोर्टी pal स्पेयर है, जो कि मेरे ख्याल से दस पैल्स को पकड़ने के लिए काफी होंगे। और अभी मुझे यहाँ पे अपने प्लेयर को भी अपग्रेड करना है, तो सबसे पहले मुझे यहाँ पे बहुत सारी चीजें हैं जो अपग्रेड करनी है। वैसे देखा जाए तो मुझे इसकी हेल्थ यहाँ पे अपग्रेड कर लेनी चाहिए, और मैं ज्यादा कुछ अपग्रेड वैसे भी कर नहीं सकता हूँ। तो ठीक है भाई, अभी हमने ये चीज अपग्रेड कर दिया। और साथ में गाइस मैं बनाने वाला हूँ अपने लिए एक बो। वैसे एरोज तो मैं अभी के अभी बना सकता हूँ, और टोटल तीन एरोज मैं बना सकता हूँ। और ये क्राफ्ट करने के लिए हम बुलाने वाले हैं अपने न्यू वाले pokemon को। वैसे गाइस मुझे अभी अभी पता चला है कि यहाँ पे जितना भी सामान नीचे पड़ा होगा, जैसे कि स्टोन या फिर कोई वुड या फिर कोई पैल्डियम फ्रेगमेंट अगर जमीन पे पड़ा हुआ है, तो ये उसको उठा के हमारी चेस्ट में अपने आप ही रख देगी, जो कि हमारे लिए सच में बहुत ज्यादा यूजफुल है। और अभी मैंने यहाँ पे काफी सारे एरोज बना के इकट्ठा कर लिए है। वैसे ज्यादा एरोज तो मैंने बनाए नहीं है, टोटल नाइन एरोज है। और अभी मैं बनाने वाला हूँ यहाँ पे एक बो, जिसके लिए मुझे वुड की जरूरत होगी, और वुड मैंने इस चेस्ट के अंदर रखी थी ना शायद से। ओके, तो वुड तो मेरे पास नहीं है, बट प्रॉब्लम वाली बात नहीं है भाई, हमारे बेस के पास यहाँ पे बहुत सारे ट्रीज है जिनको मैं कट करके यहाँ पे बहुत सारी वुड कलेक्ट कर सकता हूँ। तो जल्दी से इसको करना स्टार्ट करते हैं, let's go. तो अभी हमारे पास इनफ वुड हो चुकी है जिससे हम अपना बो यहाँ पे क्राफ्ट कर सकते हैं।
एंड अभी मैंने यहाँ पे बो को भी बना के रेडी कर लिया है और देखते ही देखते यहाँ पे वापस से रात हो चुकी है और अपने प्लेयर को भी बहुत ज्यादा भूख लग रही है। तो सबसे पहले मैं इसको यहाँ पे खाना खिला देता हूँ। भाई अपना प्लेयर जितना भूखा रहेगा ना उतना ये घटिया काम करेगा, I mean उतना ही स्लो काम करेगा। बट ठीक है, अभी फिलहाल हम यहाँ पे सो चुके हैं। नींद भी लेना बहुत ज्यादा जरूरी है क्योंकि कल हम जाने वाले हैं दस पैल्स को कैप्चर करने के लिए। और अभी हमने यहाँ पे काफी सारा सामान प्रिपेयर कर लिया है, लेकिन गाइस जाने से पहले मैं सोच रहा हूँ कि क्यों ना अपने प्लेयर के लिए यहाँ पे एक आउटफिट बना के रेडी कर लिया जाए, क्योंकि भाई ये बिना कपड़ों के ऐसे घूमता रहता है तो काफी ज्यादा अजीब लगता है। तो ठीक है, मुझे यहाँ पे क्लोथ आउटफिट बनाने के लिए आ, दो क्लोथ की जरूरत है और क्लोथ मुझे मिलने वाला है वूल से, और वूल अभी मेरे पास सिर्फ और सिर्फ एक ही है। तो आसपास यहाँ पे शीप वगैरह तो होगी जिसको मैं मार के वूल ले सकता हूँ, बट वो मुझे आसपास दिखाई नहीं दे रही है। वैसे तो भाई इतनी सारी घूमती रहती है, बट अभी जरूरत है तो वो दिखाई नहीं दे रही है। और सामने मुझे एक और वूल मिल चुकी है, I mean sheep मिल चुकी है। और गाइस क्यों ना हम लगे हाथों अपना एरो और बो यहाँ पे टेस्ट कर ले, देखते हैं भाई ये कितना ज्यादा पावरफुल है। और मैंने इसको मार दिया है। वैसे यार इससे ज्यादा कुछ डैमेज तो हुआ नहीं है, ऊपर से ये मुझ पर अटैक करने आ गई है और अपना एक एरो भी वेस्ट हो गया है। तो अच्छा यही है कि मैं भाई इसको अपनी एक्स से ही मार डालू। चल तेरी तो निकल यहाँ से। भाई ये दिखती छोटी सी है लेकिन इसकी एच पी बहुत ज्यादा है। बट अभी हमें यहाँ पे एक वूल की और जरूरत है तो इसको भी मुझे मारना पड़ेगा। वैसे मुझे इनको मारते हुए अच्छा तो नहीं लगता है, बट अगर मुझे यहाँ पे कुछ सामान चाहिए होगा तो वो मुझे इनको मार के ही मिलने वाला है। और ठीक है, अभी फिलहाल यहाँ से ऊपर चढ़ते हैं और अपना प्लेयर ऊपर चढ़ तो जाएगा ना। ये चढ़ाई भाई बहुत ही ज्यादा स्टीप है और मुझे लग रहा है अपना प्लेयर यहाँ से गिरने वाला है। ओ भाई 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 वो तो अच्छा है कि भाई यहाँ पे फॉल डैमेज नहीं होता। Let's go. तो क्लोथ हमने यहाँ पे बना के रेडी कर लिया है और अभी यहाँ पे बनाते हैं एक आउटफिट, जिसको बनाने में थोड़ा सा टाइम लगेगा बट कोई दिक्कत नहीं है। Let's go guys. तो हमने यहाँ पे अपने लिए एक आउटफिट बना के रेडी कर लिया है और भाई ये दिखने में तो काफी सही लग रहा है। और अभी हम बिल्कुल रेडी है अपना मिशन स्टार्ट करने के लिए। वैसे जाने से पहले मैं यहाँ पे अपना पैल बॉक्स भी अपग्रेड कर लेता हूँ क्योंकि इसका एक अपग्रेड अवेलेबल है। Deploy a work pal to the base. अच्छा तो मुझे यहाँ पे पहले एक पैल को बेस पे डिप्लॉय करना पड़ेगा, जिसके बाद मैं अपना बेस अपग्रेड कर सकता हूँ। And let's go, base level two हो चुका है। अच्छा तो मैं एक और लेवल अपग्रेड कर सकता हूँ, ठीक है। और गाइस बेस अपग्रेड करने के बाद मुझे यहाँ पे दो पैल्स को और डिप्लॉय करने की जगह मिल चुकी है। वैसे मैं चाहे तो इसको लेवल फोर तक भी अपग्रेड कर सकता हूँ, बट अभी मुझे यहाँ पे इसको अपग्रेड करना नहीं है क्योंकि जैसा मैंने आपको ऑलरेडी बताया कि ये मेरा सिर्फ एक टेम्परेरी बेस है जहाँ पे मैं सिर्फ और सिर्फ रात काटने के लिए आता हूँ, क्योंकि हम अपना बेस यहाँ पे किसी और जगह पर बनाएंगे जहाँ पे बहुत सारे रिसोर्सेज हो। जैसे कि सामने मुझे जो एरिया दिखाई दे रहा है वहां पे बहुत सारे ट्रीज मुझे नजर आ रहे हैं और साथ में यहाँ पे पानी वगैरह भी है और ऊपर से एरिया भी काफी खुला खुला सा लग रहा है। वैसे हमने राइट वाला एरिया देख लिया है तो एक बार लेफ्ट की तरफ भी देखते हैं और सामने की तरफ मुझे यहाँ पे कुछ डिफरेंट तरीके के पेड़ दिखाई दे रहे हैं, जिसका मतलब गाइस शायद से हमें वहां पे कुछ और डिफरेंट तरीके के पैल्स भी देखने को मिल सकते हैं। तो ठीक है, अभी फिलहाल जल्दी से चलते हैं अपना मिशन स्टार्ट करने के लिए। Pal team is hungry. Okay तो मैं इसको पहले खाना खिला देता हूँ। वैसे मेरे पास ज्यादा खाना है नहीं और ये मेरे पास एक मीट का पीस पड़ा था जिसको मैंने इसको खिला दिया है। बट गाइस मैं अपने कैटिवा को वापस से बेस की तरफ ही भूल कर आ चुका हूँ। भाई वो मर जाएगा अगर ज्यादा काम करता रहा तो। खैर कोई नहीं, आज हम यहाँ पे बहुत सारे पैल्स पकड़ के लेकर आने वाले हैं जो हमारा काम बहुत ज्यादा ईजी करने वाले हैं। और मैं साथ में इस पैल को लेकर तो आ गया हूँ, बट क्या ये हमारी फाइट में हेल्प करेगी? खैर जो भी होगा वो आगे जाके देखा जाएगा, फिलहाल अभी आगे तो चलते हैं।
वैसे यहाँ पे मैं ज्यादातर मेमोरिस्ट वगैरह देखता हूँ, बट आज वो नहीं है, वरना अपने बेस के आसपास ही घूमता रहता है। और इस pal का नाम है पेंगुलेट। और गाइज मैंने सुना है कि ये वाला pal यहाँ पे दूसरों को फ्रीज कर करके मार देता है। और सामने मुझे यहाँ पे एक और pal दिखाई दिया है, फॉक्स पार्क्स। वैसे मुझे लग रहा है कि गाइज पहले मुझे सामने उस वाले आइलैंड पे जाना चाहिए। और भाई ये रहा मेमोरिस्ट। और गाइज अगर ये अपनी टीम में आ जाता है तो सच में हमारे लिए बहुत ज्यादा बड़ा एडवांटेज होगा। बट यार देखते ही देखते यहाँ पे वापस से रात हो चुकी है। Let's go guys. तो कल रात मैं वापस से अपने बेस की तरफ आ गया था क्योंकि मुझे यहाँ पे सो के वापस से सुबह करनी थी। और अच्छा हुआ कि मैं अपने बेस की तरफ आ गया। भाई अपने कैटिवा की यहाँ पे हालत बहुत ज्यादा बुरी है। Feeling sick and struggling with task. Okay भाई, तो सबसे पहले मैं इसको यहाँ पे वापस से अंदर बुला लेता हूँ। इसको भाई यहाँ पे आराम से रेस्ट करने के लिए भेज देते हैं। और अभी हम चलते हैं वापस से अपनी उसी वाली जगह पर जहां से हमें रात को वापस आना पड़ा। ओ भाई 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 यार ये मैं कुछ ज्यादा ही हाइट से गिर गया और अपनी हेल्थ यहाँ पे बहुत ज्यादा लो हो चुकी है। बाय the way guys हम यहाँ पे पैल्स को तो पकड़ने जा ही रहे हैं, बट मुझे यहाँ पे एक ऐसी जगह भी ढूंढनी है जहाँ पे मैं अपना बेस बना पाऊं। और अभी तो मेरे सामने बहुत ज्यादा बड़ी ये रिवर या फिर ये ओशियन आ चुका है जिसको पहले मुझे क्रॉस करना पड़ेगा सामने उस आइलैंड पे जाने के लिए। क्या यार मुझे सामने तैर के जाना पड़ रहा है। वैसे एक बार हम नाइट विंग को पकड़ लेंगे तो भाई मैं किसी भी जगह पे पैदल भी नहीं जाने वाला। बट चलो वो सब तो ठीक है, लेकिन अभी फिलहाल मैं आ चुका हूँ सामने इस वाले आइलैंड के ऊपर और यहाँ पे मुझे दो पेंगुलेट नजर आ रहे हैं। अगर मैं इसके ऊपर अटैक करता हूँ तो यहाँ पे और कोई भी नहीं है जो हमारे ऊपर अटैक करने आएगा। वैसे शायद, अबे तेरी ये तो भागने लग गए। कहाँ तक भागोगे? भागो भागो भागो। ये मैंने मारा इसके और अभी अलर्ट हो चुका है, ये मुझ पर अटैक करने आएगा। ओके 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 भाई दोनों को गुस्सा आ चुका है, ये अभी मुझे मारना स्टार्ट कर रहे हैं। लेकिन मेरे पास यहाँ पे कुछ एरोस पड़े जिनकी मदद से मैं इसको मार सकता हूँ। और भाई इसने मुझे यहाँ पे जमा ही दिया। तेरी तो ये ले, भैंस के यहाँ कुछ ज्यादा ही दिमाग खराब कर रहा है। ये ले, जैसे ही मुझ पर अटैक करने वाला होगा तभी मैं इसके ऊपर एरो मार दूंगा। और अभी मैंने इस वाले pal को बहुत ज्यादा लो कर दिया, तो मुझे बस अभी इसको pal स्पेयर के अंदर कैप्चर करना है। Let's go, अब इस पर अटैक करके देखते हैं। वैसे अभी इसका कैप्चरिंग रेट बहत्तर परसेंट है, क्या ये कैप्चर होगा? Okay eighty seven percent, eighty eight, ninety nine, hundred. Let's go guys. तो हमने यहाँ पे एक पेंगुलेट कैप्चर कर लिया है और अभी इसने मुझे वापस से फ्रीज कर दिया। कोई दिक्कत नहीं बेटा, अभी मैंने इसको पकड़ा है, इसी से फाइट कर। मार मार, अबे जल्दी मार भाई, उसको क्या कर रहा है? अच्छा मुझे पहले शायद से इसको मारना पड़ेगा और मैंने अपना एरो वेस्ट कर और मेरे सारे के सारे एरोस खत्म हो चुके हैं। अबे इसको मारना भाई, अकेले मैं ही मारे जा रहा हूँ। ओके ओके मैंने इसको काफी ज्यादा लो कर दिया है। अबे यार मैंने इसको गलती से मार ही दिया, बट कोई नहीं, हमारे पास यहाँ पे एक न्यू pal हो चुका है। और अभी मैं वापस से इसको अंदर रख लेता हूँ और देखते हैं भाई यहाँ पे क्या क्या हमें देखने को मिल सकता है। और ये एक आइलैंड है या फिर ये किसी का स्कल है, I mean skeleton है, क्योंकि ये तो मुझे ऐसा लग रहा है कि किसी डायनासोर का स्केलेटन हो। वो देखो गाइस सामने मुझे यहाँ पे एक और न्यू pal दिखाई दे रहा है और इसका नाम है सिलरे, बट अभी वो मेरी रीच से बाहर है तो मैं उसको पकड़ नहीं सकता हूँ। और ये यहाँ पर भी है और ये वाला तो यहाँ पे कोने में खड़ा हुआ है, तो जल्दी से इसके ऊपर अटैक करते हैं। Let's go. ये मैंने मारा। ओके ये बस मुझ पे ज्यादा तगड़ा अटैक ना करे तो ही अच्छा है। ओ भाई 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 रुक जा बेटा, तेरे लिए तो मैं अपना ये वाला pal छोड़ता हूँ, जल्दी इस पर अटैक कर भाई। ओ भाई यार ये कितनी हेल्थ लो कर रहा है। सबसे पहले तो भाई मैं यहाँ पे खाना खा लेता हूँ और साथ में अपने pal को भी खिला देता हूँ क्योंकि हमारी एनर्जी बहुत ज्यादा लो है।
चल तेरी तो। वैसे गाइस मुझे पता नहीं है कि ये हमारे किस काम आने वाला है, बट मुझे यहाँ पे टेन डिफरेंट पैल्स चाहिए, तो शायद से ये भी हमारे काम आ सकता है। और मुझे बस इसको लो करना है। और अब इसके बंदे आ रहे हैं, जल्दी मार भाई। ओके ओके ओके, मैंने इसको काफी ज्यादा लो कर दिया। और अभी देखते हैं कि क्या मैं इसको कैप्चर कर सकता हूँ। Ninety five percent, ninety nine और let's go. हमने यहाँ पर एक और pal कैप्चर कर लिया है। और अभी एक बार इसको स्पॉन करके देखते हैं और क्या मैं इसके ऊपर राइड कर सकता हूँ। अबे रुकना, वैसे यहाँ पर तो ऐसा कुछ आ नहीं रहा है कि जिससे मैं इसको राइड कर सकता हूँ, बट यहाँ पे रात होना वापस से स्टार्ट हो गई है। अभी मुझे यहाँ पे जल्दी से कोई फास्ट ट्रेवल देख के उसको अनलॉक करना चाहिए ताकि मैं वापस से अपने बेस की तरफ जा सकूं। ओके गाइस, तो सामने मुझे यहाँ पे एक डायनासोर दिखाई दे रहा है जिसका लेवल है फिफ्टीन, बट क्या मैं इससे फाइट लूं या फिर ना लूं। वैसे यहाँ पे रात होने वाली है तो भाई सबसे जरूरी यही है कि मैं यहाँ पे किसी फास्ट ट्रेवल को ढूंढ के जल्दी से अपने बेस की तरफ जाऊं। और भाई यहाँ पे तो बहुत सारे अलग अलग पैल्स है और इसका नाम है इक्ति डियर। और यहाँ पे ये छोटे छोटे से एलिफेंट्स टाइप है जो पानी के अंदर जा रहे हैं, इसका नाम है टीफेंट। अब ये सब तो जाके पानी में एंजॉय करने लग गए। और यहाँ पे एक एग है, वैसे ऐसा ही एक सेम एग मुझे यहाँ पे पहले भी मिला था। और गाइस रात होते यहाँ पे सारे के सारे पैल्स सो चुके हैं, बट ये क्यों जग रहा है? अच्छा ये उल्लू है। वही मैं सोचू भाई कि यहाँ पे सारे के सारे पैल्स जब सो रहे हैं तो ये क्यों उठा हुआ है। एक बारी मार के देखते हैं। अबे ये तो कुछ अटैक ही नहीं कर रहा भाई, इसको पकड़ने का कुछ फायदा भी है नहीं है। भाई साहब मैंने इसको कुछ ज्यादा ही लो कर दिया है। Let's go guys, तो हमने ये वाला pal भी कैप्चर कर लिया है और अभी हमारे पास टोटल तीन डिफरेंट पैल्स हो चुके हैं। वैसे यार मुझे यहाँ पे फास्ट ट्रेवल चाहिए जो मुझे अभी तक दिखा नहीं है, कहीं ऐसा ना हो कि भाई कोई मॉन्स्टर आके मुझे मार ही डाले। और इधर की तरफ एक और pal है जिसका नाम है गमोस, जो कि दिखने में एक मशरूम जैसा है। वैसे गाइस साथ में इसका एक पार्टनर सो रहा है, तो अगर मैं इसको मारूंगा तो ये भी मुझ पर अटैक करने आएगा, और अगर इनको देख के आजू बाजू वाले लोग मुझे मारने लग गए तो भाई अपनी तो खाट खड़ी हो जाएगी। तो इससे अच्छा यही है कि मैं अभी इस जगह से बाहर निकलता हूँ। वैसे एक सेकंड, मैंने अभी अभी नोटिस करा है कि हमारे प्लेयर को ठंड नहीं लग रही है। और सामने क्या है? अच्छा सामने फॉक्स पार्क्स है, और शायद से जो मैंने कपड़े पहने हुए हैं उसकी वजह से मुझे ठंड नहीं लग रही है। और यहाँ पर और फॉक्स पार्क्स तो नहीं है ना, क्योंकि गाइज मुझे लग रहा है कि इसको पकड़ना काफी सही रहेगा। और अभी यहाँ पे कोई भी नहीं है और ये यहाँ पे आराम से कॉर्नर में बैठी हुई है, तो चल तेरी तो। ओके जब तक ये सो रही है तब तक मैं इसको लो कर देता हूँ, और जैसे ही अटैक करने के लिए आएगी मैं इस जगह से हट जाऊंगा। और मैं तो इसको अटैक करने दे ही नहीं रहा हूँ। ओके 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 भाई ज्यादा नहीं मारना है, कहीं पता चल रहा है मरी गई। एंड ओ भाई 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 ओ तेरी भाई साहब, वो तो अच्छा है कि मैं यहाँ पर शील्ड लेकर आया हूँ जिस वजह से मुझे ज्यादा डैमेज नहीं हो रहा है। और मुझे इसको सबसे पहले कैप्चर करना पड़ेगा। भाई ये तो कुछ ज्यादा ही डैमेज कर रही है। ओके तो pal को तो हमने कैप्चर कर लिया, बट उससे पहले मुझे यहाँ पे अपनी आग बुझानी पड़ेगी। भाई साहब ये तो कुछ ज्यादा ही डेंजर है और मेरी आग तो अपने आप बुझ गई। और क्योंकि मैंने अभी इसको कैप्चर कर लिया तो क्या ये हमारे टॉर्च की तरह काम आएगी? Let's go. ये बहुत ज्यादा सही है भाई, मैं इसको जहां पर भी लेकर जाऊंगा वहां पे हम अंधेरे से बच सकते हैं। और देखते ही देखते गाइस यहाँ पे वापस से सुबह हो चुकी है, सामने की तरफ सनराइज हो रहा है जो कि दिखने में बहुत ज्यादा प्यारा लग रहा है। और अभी इस पूरे के पूरे वर्ल्ड में वापस से रोशनी आ जाएगी। और ये रहा नाइट विंग। और मेरे ख्याल से गाइस अभी हमें इससे फाइट ले लेनी चाहिए क्योंकि अभी हमारे पास काफी सारे पैल्स हो चुके हैं जो कि हमारी इससे फाइट करने में हेल्प करेंगे। बट इसको मैं ट्रिगर करूं कैसे? अगर मैं इसके ऊपर pal स्पेयर फेंकू तो क्या ये नीचे की तरफ, अबे यार मैंने pal स्पेयर वेस्ट कर दिया। एक बार थोड़ा सा क्लोज चल के देखते हैं क्या अभी मैं इसको कैप्चर कर पाऊंगा। ओके मैंने इसको मार तो दिया है, वैसे इसका कैप्चर रेट अभी वन परसेंट है। और अबे तेरी तो गाइस ये मेरे फॉक्स पार्क्स को भी मार रही है और मुझे इसको मारने के लिए कुछ और करना पड़ेगा। और ये क्या है? अबे भाई सब मिलके मार रहे हैं। भाई साहब मैंने यहाँ पे कुछ गलत ही पंगा ले लिया। और ये क्या है भाई? अबे तू क्यों मारने आ रहा है? ये मारने आ रहा है या फिर जा रहा है रास्ते से? क्या हुआ भाई? अबे मेरी फॉक्स पार्क्स मर गई, इसको वापस से अंदर बुलाओ। और अबे भाई साहब गाइस इसने मुझे एक ही अटैक में यहाँ पे आधे से ज्यादा लो कर दिया है। भाई मैं इस जगह से बाहर निकल रहा हूँ, मुझे नहीं लड़ना इससे। मैंने बेफालतू की फाइट ले लिया यार इससे। अबे नहीं। ओके गाइस तो मैं बहुत बुरी तरीके से यहाँ पे मर चुका हूँ और अभी मुझे बहुत आगे जाना है यार। ओके तो मेरी डेथ हुई थी एग्जैक्टली इस वाली जगह पर और यहाँ पे आसपास कोई भी फास्ट ट्रेवल का पॉइंट नहीं है। और अगर मैं यहाँ पे मैप में देखूँ तो गाइस अब मुझे ये चीज अच्छे से दिखाई दे रही है और ये एक फिश है। मुझे लगा था कोई डायनासोर वगैरह, बट बट यार वो सब तो ठीक है, लेकिन अभी मुझे वापस से जाना पड़ेगा अपना सारा का सारा सामान लेने के लिए। बट अगर मैं वापस से अपने बेस की तरफ आया हूँ तो क्यों ना मैं फॉक्स पार्क्स को यहाँ पे रिस्टोर होने के लिए रख देता हूँ। ये यहाँ पे भाई आराम से हील होती रहेगी, तब तक हम निकलते हैं अपना सामान वापस लाने के लिए। मैंने गाइस बेफालतू के पंगे ले लिए थे नाइट विंग से और अपना सामान वहां पे इतना दूर पड़ा हुआ है। और बुरी खबर तो ये है कि मैं इस जगह से जा भी नहीं सकता हूँ क्योंकि यहाँ पे बहुत सारा पानी है। वैसे प्रॉब्लम क्या है एक बार जाके देखते हैं। Let's go. ये मारी मैंने पानी में छलांग और अभी चलते हैं सामने की तरफ। और ये तो काफी सही रास्ता है। मुझे लग रहा था कि अगर मैं पानी की तरफ से आऊंगा तो भाई अपना प्लेयर ठंड से मर जाएगा, बट ठीक है गाइस अभी अपने प्लेयर की हालत थोड़ी सी ज्यादा ही बुरी हो चुकी है और इसकी एच पी लो होने लग रही है भाई जल्दी। ओके मुझे स्टोन तक पहुंचना पड़ेगा इससे पहले कि मैं यहाँ पे मर जाऊं। Okay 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 मैं ऑलमोस्ट पहुंच चुका हूँ, जल्दी ऊपर चढ़ जा। अब नहीं यार मैं पानी के रास्ते क्यों गया? अभी गाइस मैं फास्ट ट्रेवल करके आ चुका हूँ इस वाली जगह पर और अभी मैं यहाँ से पूरा घूम के जाने वाला हूँ वापस से अपनी पुरानी वाली जगह पे, I mean जहाँ पे हमारा सारा का सारा सामान है, क्योंकि भाई पानी का रास्ता कुछ ज्यादा ही डेंजरस है। और मुझे पहले ही यहाँ पर एक एग है और क्या मैं इसको पिक कर सकता हूँ? Let's go. Build an egg incubator to incubate pal eggs. Okay guys तो अभी मुझे यहाँ से एक एग मिला है जो पता नहीं किसी तो pal का है और अगर मैं इसको एग इंक्यूबेटर में डालता हूँ तो इसके अंदर से मुझे यहाँ पे एक डिफरेंट pal मिल सकता है जो कि हम नॉर्मली नहीं देखते हैं। ये तो भाई मुझे काफी सही चीज मिल चुकी है। और सामने यहाँ पे एक लिफ मंक एफिगी है और ये जगह गाइस अपने बेस के लिए एकदम परफेक्ट है। यहाँ पर हम चारों तरफ से पहली बात तो कवर्ड होंगे और दूसरी बात यहाँ पे इतना सारा खाली एरिया है जो कि हम यूज कर सकते हैं अपने बेस को बड़ा करने के लिए। तो ठीक है अभी फिलहाल यहाँ से ये लिफ मंक एफिगी उठाते हैं और सीधा चलते हैं अपना सामान उठाने के लिए। और यहाँ पे एक ही न्यू तरीके का pal है। एक सेकंड, ये तो बिल्कुल उसी एग की तरह दिख रहा है जो हमें पीछे से मिला है। ओके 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 गाइस तो वहां से हमें जो एग मिला है वो है इस वाले pal का। ठीक है गाइस तो मुझे यहाँ पे एक और न्यू चीज पता चली है। वैसे यहाँ पे बहुत सारी चीजें ऐसी है जिसके बारे में अभी मुझे आइडिया नहीं है, तो वो चीज मुझे आप कॉमेंट्स में जाके बताना क्योंकि भाई बहुत सारी चीजें ऐसी है जो मुझे आप बताने वाले हो। और यहाँ पे मुझे वापस से अपना सारा का सारा सामान मिल चुका है एंड let's go. अभी भाई मुझे वापस से थोड़ा सा अच्छा लग रहा है। और सबसे पहले भाई मुझे यहाँ पे एक फास्ट ट्रेवल का पॉइंट ढूंढना है जिससे मैं वापस से अपने बेस पे आसानी से जा पाऊं। वैसे तो भाई इतने सारे होते हैं बट अभी मुझे जरूरत है तो एक भी नजर नहीं आ रहा है। और यहाँ पे भी भाई कुछ ज्यादा स्पेशल pal मुझे दिख नहीं रहे हैं। इन पैल्स को मैं ऑलरेडी पकड़ चुका हूँ, चिकीपी हमारे किसी काम का नहीं है और उसका लेवल टेन है तो उससे मैं फालतू के पंगे नहीं लूंगा। एक बार ऊपर चल के देखते हैं शायद से यहाँ पे कोई ऐसा pal हो जो डिफरेंट हो, बट यहाँ पे भी भाई सब कुछ सेम ही है। वैसे गाइस देखा जाए तो अभी हम जिस आइलैंड पर आ रखे हैं ये मुझे कुछ खास लगा नहीं है क्योंकि ये सारे पैल्स तो भाई मैं ऑलरेडी देख चुका हूँ। बस अब एक फास्ट ट्रेवल का पॉइंट मिल जाए तो अपने लिए बहुत सही रहेगा। और यहाँ पे ओ भाई फाइट चल रही है। ओ भाई साहब गाइस मेरे दिमाग में अभी एक आइडिया आया है। देखो अभी ये सारे के सारे लोग मिलके इसको मार रहे हैं और जैसे ही यहाँ पे लो होता है मैं इसके ऊपर, अबे मैंने सोचा था मैं इसके ऊपर पैल स्पेयर फेंक दूंगा, बट इसने तो एक ही बारी में सबको मार दिया। क्या यार बेइज्जती करवा दी तुमने भी। बट क्योंकि गाइस अभी यहाँ पर लो है तो क्या मैं एक बारी ट्राई करूँ इसको मारने की? बट यार इससे फालतू के पंगे लेने से पहले मैं एक बारी फास्ट ट्रेवल का चेक पॉइंट ढूंढ लेता हूँ। अगर ये मुझे मार देगा तो एटलीस्ट मैं वापस तो आ जाऊंगा। यार ये आइलैंड सच में बहुत ज्यादा बकवास है, मुझे यहाँ पे कुछ भी काम का नहीं मिला है। सिर्फ और सिर्फ तीन pal मैंने यहाँ से पकड़े हैं और वो भी बहुत कॉमन है। ये क्या चीज पड़ी हुई है? Okay small pal soul. ओह क्या कोई pal यहाँ पे मरा था जिसकी सोल मुझे मिली है? गाइस ये भी मुझे आप कमेंट्स में बताना कि इसका यूज क्या है। और यहाँ पे pal स्पेयर की बिल्कुल भी कमी नहीं है। कमी है तो भाई यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ अच्छे पैल्स की और एक फास्ट ट्रेवल पॉइंट की। अबे ये, अबे ओ ओ, क्या भैंस की, मैंने तेरे से कुछ बोला भी नहीं भाई, ये अटैक करने क्यों आ रहा है तेरी तो। अबे भाई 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 क्या, अबे तेरी भाई ये दोनों पागल हो गए क्या? रुक जा बेटा, तेरा लेवल फाइव है ना, तुझे बताता हूँ मैं। गाइस मैंने तो इन दोनों से कुछ बोला भी नहीं और ये मुझ पर अटैक करने लग गए। वो देखो, आ जा बेटा, तेरे को फाइट करनी है ना, रुक जा। सबसे पहले मैं यहाँ पे अपने पेंगुलेट को बुलाता हूँ, ये इसको मारेगा। ओ जल्दी, अबे अबे मर गया खुद ही। नहीं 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 मरा नहीं है भाई, क्या कर रहा है तू, मारना उसको। ये जैसे ही उसको फ्रीज करेगा गाइस मैं उसके ऊपर अटैक कर दूंगा। अबे तू फ्रीज करना भाई जल्दी से तेरे को। ओ भाई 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 इसने मेरी शील्ड ऑलमोस्ट यहाँ पे खत्म कर दिया है। चल तेरी तो, अबे तू तो किसी भी काम का नहीं है भाई, वापस से आजा। मैं अपने इस उल्लू को भेजते देखते ये क्या करेगा। चल भाई क्या करने वाला है तू? अबे तेरी कुछ एबिलिटी है कि नहीं है भाई? ये तो गाइस मुझे ही मरवा देगा। और यहाँ पे वापस से रात होना स्टार्ट हो गई है, रुक जाओ मुझे इसको मारना पड़ेगा। ओके अब तो कुछ कर ले, इधर से उधर भागे जा रहा है, ये नहीं कि भाई अटैक करके इसको मार डाले। और ये अपने आप में क्या, अबे भाई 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 ये दोनों भाई आपस में एक दूसरे को मारे जा रहे हैं। और अभी कैटिवा को भी गुस्सा आ गया था जिसको इसने मार ही दिया है। वैसे मैंने इस वाले pal को लो करा है तो मैं इसको मारने वाला हूँ। Let's go, आजा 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 आजा, बच गया यार। अपना उल्लू तो किसी भी काम का नहीं है। एक बार इस वाले pal को स्पॉन करते हैं, ये शायद से हमारी कुछ हेल्प कर दे। और वो तो ऊपर जाके बैठ गए, भाई कुछ मदद कर दे भाई, मैं नीचे पिट रहा हूँ। मुझे तो लग रहा है गाइस मैंने यहाँ पे कुछ गलत ही पैल्स पकड़ लिया है और इनसे कुछ फायदा ही नहीं है। अब इसकी बारी गाइस, देखते हैं ये क्या करने वाला है। अबे उड़ता ही रहेगा, मारेगा भी। सारे के सारे बेकार pokemon से भाई एक भी ऐसा काम का नहीं है जो हमारी फाइट में हेल्प कर दे। वैसे गाइस मैंने इसको काफी हद तक लो कर दिया तो शायद से अब मैं इसको कैप्चर कर सकता हूँ। Let's go, इसका कैप्चरिंग रेट है फिफ्टी नाइन परसेंट। अबे भाई साहब मैं एक पे ध्यान देता हूँ, दूसरा मारने आ जाता है। और let's go, अबे नहीं अभी नहीं हुआ, रुक जा, अब करते हैं। अभी तो ये कैप्चर होना चाहिए। एंड let's go भाई हमने ये वाला pal कैप्चर कर लिया और अभी इसी को भेजते हैं इससे लड़ाने के लिए। चल बेटा मार उसे। अबे अभी तो तू इतना तगड़ा फाइट कर रहा था और जैसे ही हमारी टीम में आया वैसे ही इसकी भी बैंड बज गई। मैं तो गाइस इस जगह से बाहर निकल रहा हूँ भाई। अपने सारे के सारे पैल्स अगर हमसे फाइट करते हैं तब तो भाई बहुत सही डैमेज करते हैं, बट जैसे ही वो हमारी टीम में आ जाते हैं तभी भाई इनकी हालत बुरी हो जाती है। और वो देखो वो अपना आपस में ही भागे जा रहा है। और अभी यहाँ पे वापस से रात हो चुकी है तो गाइस मेरे हिसाब से मुझे यहाँ पे रुक जाना चाहिए। और ऊपर एक चेक पॉइंट है, I mean fast travel का पॉइंट है, और मुझे यहाँ पे एक चेस्ट दिखाई दे रही है नीड्स कॉपर की। और शायद से कॉपर की तो मेरे पास ऑलरेडी थी ना, और इसके अंदर से मुझे ब्रेड मिली है, क्लोथ आउटफिट स्केमेटिक मिला है और सत्तासी गोल्ड कॉइन मिले हैं। और सामने यहाँ पे एक और चेस्ट पड़ी हुई है। भाई ये क्या हो रहा है, मेरी किस्मत ज्यादा अच्छी है क्या? देखते हैं शायद से ये ओपन हो जाए तो हमें इसमें से क्या मिलता है। पचहत्तर gold coins, low quality recovery mats, ओ ये अपने काम का है। और अभी चलते हैं यहाँ से ऊपर की तरफ, क्योंकि यहाँ पे मैंने एक फास्ट ट्रेवल का पॉइंट देखा था जो कि अभी मुझे दिखाई नहीं दे रहा है। अच्छा ये फास्ट ट्रेवल का पॉइंट नहीं है बल्कि एक टावर है। और यहाँ पे गाइस हो सकता है कि वही सारे लोग वापस से हों जिन्होंने शायद से एक और pal को पकड़ के रखा हो, तो मेरे ख्याल से इनसे फाइट लेना बेकार है। और अच्छा गाइस ये वही वाली जगह है जहाँ पे हम लास्ट एपिसोड में आए थे। अबे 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 ये क्या भाई क्या गाइस, रात के टाइम पे क्या ये पैल्स हमें जानबूझ के अटैक करते हैं? क्योंकि दिन में मैं यहाँ पे पहले भी आया हूँ बट उस टाइम इन्होंने मेरे पर अटैक नहीं करा था। और यहाँ पे अच्छा है कि भाई मुझे बहुत सारी बेरीज मिल चुकी है, तो ये भी भाई जल्दी से खा लेते हैं। और अपने pal को भी बहुत ज्यादा भूख लगी है तो इनको भी। अबे भाई ये तो मारी, अबे रुक जाओ भाई, ये मुझे लग रहा है ऐसे नहीं मानने वाले भाई, इनके लिए अपना pal ही स्पॉन करना पड़ेगा। चल भाई पेंगुलेट मार इनको। और मैंने भी यहाँ पे अपनी एक्स निकाल ली, तेरी तो भैंस की आंख। ओ भाई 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 निकलना पड़ेगा गाइस, अपनी हेल्थ बहुत ज्यादा लो हो चुकी है और अगर एक भी अटैक मेरे पास वापस से होता है तो मैं इस जगह पे मर जाऊंगा और मैं नहीं चाहता कि मैं वापस से मरूं। मुझे भाई इन लोगों से बेफालतू के पंगे नहीं लेने। मैं फिलहाल अभी जा रहा हूँ ऊपर की तरफ। ओके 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 मैं ऑलमोस्ट ऊपर आ चुका हूँ and let's go. Finally guys मुझे यहाँ पे एक चेक पॉइंट दिख चुका है जिसकी तरफ हम जा सकते हैं। वैसे जब मैं लास्ट टाइम यहाँ पर आया था तो क्या मैंने इस केव को यहाँ पे देखा था? एक बार इसके अंदर चल के देखते हैं भाई, ये तो कुछ अलग ही चीज है। एंटर डंजन, भाई ये मुझे कुछ डेंजरस सा क्यों लग रहा है? Would you like to enter the dungeon? Okay चल के देखते हैं, क्या पता भाई यहाँ पे कुछ और काम की चीजें मिल जाए। वैसे ओके ओके गाइस, तो अभी मैं यहाँ पे किसी अलग ही जगह पे आ चुका हूँ और ये एक प्रॉपर केव है और यहाँ पे अजीब अजीब तरीके के बहुत सारे फ्लावर्स भी है। वैसे ये दिखने में तो मशरूम लग रहा है बट ठीक है। और यहाँ पर भी ये है, ये कैवर्न मशरूम। ओके तो मैंने इनको कलेक्ट कर लिया है। बट यहाँ पे ऐसा क्या स्पेशल है जो ये जगह इतनी ज्यादा सीक्रेट है? और सामने यहाँ पे कुछ और पैल्स है। इस pal का नाम है फडलर और सामने एक और pal है जिसका नाम है किला मारी। और उसके आगे गाइस मुझे यहाँ पे एक बहुत ही बड़ा एरिया दिखाई दे रहा है जो कि शायद से इस जगह का मेन एरिया है। और अच्छा गाइस यहाँ पे शायद से हमारी फाइट होने वाली है इस केव के बॉस pokemon से, बट अभी तो वो यहाँ पर नहीं है। वैसे यहाँ पे सामने और लेफ्ट की तरफ एक रास्ता जा रहा है, एक बार लेफ्ट की तरफ चल के देखते हैं। यहाँ पे सिंडिकेट ठग। ओके गाइस तो ये सारे वही लोग हैं जिनसे हमने पहले फाइट करी थी और अभी मैं वापस से इन्हीं के पास आ चुका हूँ। बट पहले तो इन्होंने यहाँ पे किसी pal को कैप्चर करके रखा हुआ था और अभी मुझे यहाँ पे ऐसा कुछ दिखाई नहीं दे रहा है। और अबे भाई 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 इनको शायद से पता चल गया कि मैं इनकी केव के अंदर आया हूँ और ये मुझ पर अटैक करने आ रहे हैं। रुक जाओ, लास्ट टाइम तो मैं बिल्कुल अकेला था लेकिन अभी मेरे पास यहाँ पे बहुत सारे पैल्स हो चुके हैं, तो मैं बेटा तेरे को बहुत बुरी तरीके से, अरे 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 पकड़ पकड़ पकड़, मार मार मार, मैं तेरी उछल उछल के मारेगा, रुक जाओ, ले तेरी तो ये भी ले। गाइस मैं इसको बहुत देर से मारे जा रहा हूँ लेकिन अभी भी इसकी एच पी बहुत ज्यादा है। ऊपर से मेरे प्लेयर का स्टेमिना खत्म होता है तो हम अटैक नहीं कर पाते हैं। आजा बेटा आजा, अबे तेरी मेरे pal को मार, तेरी तो ये ले भैंस क्या, ये पकड़, ये ले।
ये ले ये ले। गाइस मेरे ख्याल से मैं इनको अभी मार नहीं सकता हूँ क्योंकि एक तो इनकी एच पी बहुत ज्यादा है, ऊपर से अपने pal को भी ये बहुत बुरी तरीके से मार रहे हैं। तो भाई pal को वापस से लो, इस जगह से बाहर निकलते हैं। मैं इस केव में आऊंगा बाद में कभी, लेकिन अभी फिलहाल इस जगह से भाग के निकलना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ठीक है गाइस, तो अभी यहाँ से बाहर निकलना चाहिए और मैं अभी पहले अपनी pal की आर्मी क्रिएट करके आऊंगा, जिसके बाद मैं एक एक करके इन सारे के सारे सिंडिकेट्स को मारने वाला हूँ। बट ठीक है, फिलहाल अभी मुझे यहाँ पे बहुत सारे पैल्स की भी जरूरत है। तो गाइस इसके बाद का एडवेंचर हम कंटिन्यू करेंगे नेक्स्ट एपिसोड में। मुझे पता है कि मैंने अभी टेन पैल्स की जगह सिर्फ और सिर्फ फाइव पैल्स ही कैप्चर करे हैं, क्योंकि गाइस जो पैल्स हमने कैप्चर करे हैं वो हमारी किसी चीज में हेल्प ही नहीं कर रहे हैं। और अगर ऐसे ही मैं अकेला आगे किसी से फाइट करने गया तो बाकी के पैल्स मुझे मार ही डालेंगे, तो उसका कोई फायदा नहीं है। लेकिन नेक्स्ट एपिसोड में हम पक्का इन पैल्स को यूज करने वाले हैं एक नाइट विंग पकड़ने के लिए, क्योंकि अगर हमने नाइट विंग को कैप्चर कर लिया तो हमारे लिए यहाँ पे एक्सप्लोर करना बहुत ही ज्यादा ईजी हो जाएगा। वीडियो को लाइक करना मत भूलना, इस वीडियो पर रखते हैं टोटल थ्री के लाइक्स का गोल, और चैनल को भी सब्सक्राइब कर दो क्योंकि गाइस हम वन लाख सब्सक्राइबर्स के बहुत ज्यादा क्लोज है। और मुझसे बात करने के लिए मुझे Instagram पे फॉलो कर लो। तो गाइस बस आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then see you soon.